Hello everyone, welcome to my channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सुहेल। दोस्तों आज मैंने स्टॉक चुना है indusind Bank लिमिटेड। आज मैं आप सभी को indusind Bank के ऊपर जो नए लेवल्स बने हैं, नए टारगेट्स बने हैं, वो तो रिलेटेड पिछले टारगेट्स हैं दोस्तों। सर्टेनली छोटा सा छोटा चेंज है, आप ज़्यादा पैनिक मत होइए। आप इसके अंदर एंट्री कहाँ करें, एग्जिट कहाँ करें, मैं आपको आगे चल के वीडियो में बता दूंगा। और जो मैंने आपको टारगेट्स बताए थे, स्ट्रॉन्ग सपोर्ट स्ट्रॉन्ग बेस बताया था, उसको तो इसने ब्रेक नहीं किया, उसके ऊपर ही जाते हुए दिख रहा है जो मैंने आपको टारगेट्स दे दिए थे। देखिए आपने मेरा पिछला वीडियो भी देखा होगा तो आपको अच्छा सा अच्छा मुनाफा हुआ होगा indusind Bank लिमिटेड के ऊपर। आप मेरे यूट्यूब चैनल के लिए नए हो तो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें। दोस्तों मैंने आपको बस एक ही चीज़ बताई थी, इसके अंदर एंट्री, आपको एग्जिट भी बता दिया था 530, 540 उसके नज़दीक नज़दीक एक टारगेट जा रहे हैं। दोस्तों मैं आपको एक छोटी भी चीज़ भी बता देता हूँ कि बस आप एंट्री करिए, एंट्री करिए, बस आप एंट्री कर लीजिए। एग्जिट मैं आपको मेरे वीडियो में बताते रहता हूँ और आगे चल के भी आपको एग्जिट और एंट्री लेवल भी बता दूंगा। आपको कुछ क्वेश्चन करना है, आप किधर भी कोई भी स्टॉक में स्टक हो चुके हैं, ज़्यादा लॉस के अंदर, वो लॉस को कैसे रिकवर करना है स्ट्रैटेजी इस्तेमाल करके, आप मुझे मेल कर सकते हैं। मेरा मेल है Hyper Trade S B at the rate Gmail dot com. आप इधर नीचे देख सकते हैं, आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा दोस्तों। क्योंकि ज़्यादातर लोग मुझे बंधन बैंक, indusind Bank, ऐसा ज़्यादातर जो स्टॉक मार्केट में हाईली ट्रेड करते हैं उस स्टॉक के ऊपर सजेशन पूछते हैं, मैं देता हूँ, पूरे के पूरे सक्सेसफुल जाते हैं। आप भी एक बार मुझे ट्राई करके देखिए, आपको खुद समझ में आ जाएगा। देखिए दोस्तों इसके अंदर मैंने आपको एक ही चीज़ बताई थी, एक ही रिक्वेस्ट करी थी आप लोगों के लिए, आपके लिए ही मैंने आप लोगों को रिक्वेस्ट करा था कि बस अब 470 लेवल्स को ब्रेक नहीं कर रहा है तो कहीं पर भी बाई करके चल सकते हैं। आपको लेवल्स मिलेंगे 330, 340। आप देखिए वो लेवल्स को जाते जाते इसने रोक दिया है 524.00 हाई के पास, और इसका डे लो भी था दोस्तों 497.20, क्योंकि ये पूरे हम लोगों को 4 या 5 दिन के बाद ऐसा मूवमेंट देखने को मिल रहा है, क्योंकि इसके अंदर जो ट्रेड हो रहा था वो तो 470 के ऊपर 500 के लेवल्स के नीचे ही हो रहा था। ज़्यादातर लोग बेजार हो चुके हैं, यानी बोर हो चुके हैं इस स्टॉक से, ज़्यादा कम ट्रेड हो रहा था। उसके बाद इसके अंदर जो स्टॉक ने ऑब्जर्व किया है, ज़्यादातर लोग ट्रेड नहीं कर रहे हैं, तो उसने अपने इंटेंशन यानी अपने तरफ इंटेंशन पाने के लिए उसने फिर से आज के दिन जो मूवमेंट बताया है बहुत बढ़िया मूवमेंट बताया दोस्तों। दोस्तों ये हीरो ही नहीं है, हीरो नहीं है इंटेंशन लेने, बस इसको क्या चाहिए, स्टॉक को पैसा चाहिए। वो कैसे आता है, ज़्यादातर स्टॉक ट्रेडर्स जो पैनिक में आके बेच देते हैं, उससे ही ये स्टॉक पैसा कमाता है दोस्तों, कंपनीज को पैसा जाता है। बस मैं आपको स्टॉक मार्केट के अंदर एक ही सजेशन देता हूँ, हर बार बताता हूँ, पैनिक में आके स्टॉक मत बेचिए, मत बेचिए, ऐसा बेचने से आपका नुकसान ही होगा। देखिए ये 200 लेवल के पास गया तो भी मैं होल्ड करके रखूंगा, 100 लेवल के पास गया तो भी होल्ड करके रखूंगा, बस मैं होल्ड करके रखूंगा दोस्तों। देखिए मैं आपको एग्जाम्पल क्यों दे रहा हूँ, क्योंकि होल्ड पेशेंस सक्सेस है दोस्तों स्टॉक मार्केट के अंदर आगे बढ़ने के लिए। मैं भी आपको यही सजेशन दूंगा, स्टॉक प्राइस आप बाई कर रहे हैं किधर भी जाए कहाँ भी जाए, बस आप पेशेंस रखिए, होल्ड रखिए, आपको अच्छे रिटर्न्स आएंगे। आप कितना होल्ड करेंगे, आपको कंपनी डिविडेंड दे रहा है तो डिविडेंड भी आ जाएगा दोस्तों। चलिए आगे बढ़ जाता हूँ वीडियो के अंदर। अरे दोस्तों मैं एक बात भूल गया आपको बोलने का, वो ये है दोस्तों 23 जून 2020 आज का डे है ट्यूसडे। indusind Bank का क्लोजिंग प्राइस है 520.40 पैसा। आज इसने डे हाई बनाया है 524.00 एंड इसका डे लो है 497.20। हाँ दोस्तों यही बात है, मैं आपको बता दिया था। चलिए आगे बढ़ जाते हैं दोस्तों। मैं कभी भी एनालिसिस करके आपको बताता हूं तो रफ चार्ट यानी ज़्यादा से ज़्यादा जो कंजेस्टेड होते हैं चार्ट वैसा नहीं बताता हूं, सिंपल चार्ट बताता हूं आपको आसान तरीके से समझ में आने के लिए। देखिए दोस्तों मैं आपको पहले इसमें क्या बता रहा था, जिधर इधर गैप अप और गैप डाउन क्लोज करता है ओपन करता है तो उसको डेफिनेटली क्लोज करने की कोशिश करेगा। वो तो मैंने आपको पहला ट्रिक बता दिया। देखिए वो तो पूरे वीडियोस के अंदर और पूरे स्टॉक्स के अंदर तो इफेक्ट करता है, पर आप देखिए इसके अंदर थोड़ा सा स्लाइटली डिफरेंस आ गया है इस स्टॉक के अंदर, indusind Bank के अंदर की इसके अंदर जो मूवमेंट बनने वाले थे उधर तो इसने तो गैदर कर लिया है बायर्स को इस तरफ। देखिए अब आगे चल के क्या होगा, रिटर्न होगा तो भी स्लोली स्लोली फिर से 480 470 को जाते हुए दिखेगा, क्योंकि इसके अंदर जो मूवमेंट बन रहा है मेरे हर वीडियो में बताते आ रहा हूँ 600 और 700 लेवल्स का बन रहा है। मैंने ग्लेनमार्क पे भी ऐसे ही बताया था, इंडियन बुल्स हाउसिंग फाइनेंस पे भी ऐसे ही बताया था, टाटा मोटर्स पे तो डायरेक्ट मैंने 70 के पास ट्रेड कर रहा था जब मैंने डायरेक्ट बता दिया था 120 लेवल्स आएंगे। आप देख सकते हैं पूरे के पूरे स्टॉक्स पूरे के पूरे टारगेट्स अचीव हो चुके हैं दोस्तों ये महीने के अंदर। और उसके अंदर भी मैंने कुछ नए लेवल्स बताए थे वो भी नज़दीक जाते हुए दिख रहे होंगे आप लोगों को अगर आप मेरे वीडियोस को फॉलो कर रहे होंगे तो। हाँ चलिए दोस्तों आ जाता हूँ वीडियो के पास। हाँ बहुत एडवर्टाइजिंग कर ली है मैंने, सॉरी दोस्तों। अब देखिए इसके अंदर जो मूवमेंट इधर बन चुका है, जो बायर्स कैच कर चुके हैं इस स्टॉक को, वो इधर सेलिंग पोजीशन पे चले जाएंगे एक या दो हफ्ते के लिए। फिर से हम लोगों को इसके अंदर रिवर्सल होगा तो स्टॉक हम लोगों को फिर से 490 480 के पास आते हुए दिखेगा। आप पैनिक मत होइए, जब तक ये स्टॉक 470 लेवल्स के ऊपर है आप बस क्या करिए, एंट्री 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 करिए दोस्तों। स्टॉक मार्केट में तीन ही चीज़ चलते हैं, बस एंट्री एंट्री एंट्री, एग्जिट तो बाद में होगा एंट्री के बाद दोस्तों, मजाक हो गया ये तो। बस आप क्या करिए, एंट्री करिए, एंट्री के एंट्री करके चलिए। अगर आप किधर भी एंट्री करना चाहते हैं तो, कल आप रुकना चाहते हैं तो भी 500, 500 के नीचे आप जाके रुकना चाहते हो तो रुकिए दोस्तों, पैनिक मत होइए, क्योंकि इसके अंदर जो मूवमेंट बन रहा है बायर्स का मूवमेंट बन रहा है। मैं N S E dot com पे जाके डिलीवरी पूरा एनालिसिस करके आपको बता रहा हूँ, चाहे तो अगले वीडियोस में भी आपको उसके ऊपर ब्रीफली एग्जांपल दे दूंगा। आपको कुछ डाउट, क्वेश्चंस, इंक्वायरी, गाइडलाइंस कुछ भी चाहिए आप मुझे मेल पे आप मुझे क्वेश्चन कर सकते हैं, सजेशंस ले सकते हैं दोस्तों। वो आप डिस्क्रिप्शन में मेरा लिंक मिल जाएगा आपको मेल का, आप डायरेक्ट मेल कर सकते हैं मेरे को। देखिए आप आ जाता हूँ चार्ट के ऊपर, जब से मैं आपको बस मेरी एडवर्टाइजिंग ही कर रहा हूँ। चलिए आप आ जाता हूँ चार्ट, क्लियर चार्ट है दोस्तों, सिंपल चार्ट है, आपको क्लियर दिख रहा है नहीं दोस्तों? इधर छोटी सी चीज़ है, चलो मिट गई।
हाँ देखिए इसके अंदर जो बायर्स इसने गैदर करे हैं वो बायर्स अब क्या करेंगे दोस्तों, स्टॉक को सेल करने की बहुत ज़्यादा इसको प्रेशर देंगे। तो ये क्या आएगा, स्टॉक क्लियरली बता रहा हूँ, स्टॉक किधर आएगा, 480 470 लेवल के पास आएगा, क्योंकि इसके अंदर जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बन चुका है, मैं आपको पहले वीडियो से बता रहा हूँ 470, तो ये स्टॉक आपको झांसा क्या देगा, 470 नीचे जाते हुए दिखेगा। फिर भी आप क्या करिए, डरिए मत। स्टॉक मार्केट में डरने से आप क्या करते हैं, आप, आप नहीं दोस्तों, आप तो बहुत अच्छे हैं, जो ज़्यादातर लोग स्टॉक मार्केट में क्या करते हैं, सेल कर देते हैं। सेल करने से क्या होगा, स्टॉक तो नुकसान होगा ही होगा, स्टॉक भी आपके पास नहीं रहेगा। अब वो एक या दो हफ्ते के अंदर ऐसा ऊपर जाते हुए दिखेगा, तो जब अफसोस करेंगे अरे यार मैं तो बेचना ही नहीं था। आप ऐसा म-, काम मत करिए। अगर स्टॉक 470 460 के पास भी जाता है तो क्या करिए, आप 510 500 के पास भी बाई कर चुके हैं तो रीबाई करिए, यानी आप 25% स्टॉक, 50% स्टॉक, 100% स्टॉक लीजिए। आप जो बाई कर चुके हैं वो तो आपका 100% स्टॉक है, उसके अंदर आप 25% स्टॉक लीजिए, आपको डबल प्रॉफिट होगा दोस्तों इसके अंदर। बस आप पैनिक मत होइए। देखिए मैं आपको एंट्री लेवल्स बताता हूँ, एग्जिट लेवल्स बताता हूँ, फिर से बताता हूँ। देखिए आप बस एंट्री कहाँ करिए, अगर ये नीचे जाता हुआ दिखा 500 लेवल्स के नीचे तो आप किधर भी एंट्री ले सकते हैं। अगर 470 के पास जाता हुआ दिखा तो इसका क्या करिए, 25% 500 के पास जो बाई कर रहे हैं उसका 25% ले लीजिए, क्योंकि बस झांसा देता है स्टॉक की आप सेल कर दे, आपको डराता है शैतान के जैसा, शैतान है दोस्तों, डेविल के जैसा डराता है, बस आप सेल कर दे, सेल कर दे, आप पैनिक में आके सेल करते हैं, आप सेल मत करिए। देखिए मैं आपको एक ही बात बता रहा हूँ, एंट्री करिए इसके अंदर। एग्जिट लेवल होंगे इसके 530 540, कल के दिन वो अचीव हो गए तो ठीक है, नहीं अचीव हो गए तो आप नीचे जाते हुए किधर भी एंट्री ले सकते हैं, मेरा सजेशन है दोस्तों। ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आप मेरे telegram channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं for intraday live tips and stock market update के लिए। मैं इसके अंदर रेगुलर बेसिस पे लाइव मार्केट के अंदर intraday tips देता रहता हूं जो बहुत सक्सेसफुल रहते हैं दोस्तों। आप एक बार ज्वाइन कर लीजिए, पेपर वर्क कर लीजिए, आपको खुद समझ में आ जाएगा। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, हिट कर लीजिए, ज्वाइन कर लीजिए मेरा telegram channel. दोस्तों टारगेट्स में जाने से पहले आप लोगों को एक छोटी सी चीज़ बता देना चाहता हूँ, वो है no loss strategy. No loss कैसे हुए स्टॉक मार्केट के अंदर, असल लॉस ही नहीं होना चाहते हैं तो वीडियो अंत तक देखिए दोस्तों। आपको लास्ट लास्ट में ये पूरे टारगेट्स बता देने के बाद आप लोगों को नो लॉस स्ट्रैटेजी बता दूंगा। दोस्तों टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, आप लोगों का टाइम बहुत वैल्यूएबल है दोस्तों, आपका भी मेरा भी और सबका भी। मैं आपका टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, जल्दी से जल्दी मैं ये टारगेट्स निपटा दूंगा। चलिए दोस्तों आ जाता हूँ 23 जून 2020, आज का डे है ट्यूसडे। indusind Bank का क्लोजिंग प्राइस है 520.40 पैसा के पास। ये जो मैंने टारगेट्स निकाले ये कल के लिए निकाले दोस्तों, कल का दिन है वेडनेसडे यानी 24 जून 2020 के लिए। मेरा बाइंग साइड पे एक्सपेक्टेड प्राइस है अपर टेन टारगेट के लिए 524। अगर ये स्टॉक 524 के ऊपर जाता हुआ दिखा तो आप पहला टारगेट लगा लीजिए 528, सेकंड टारगेट होगा 531, स्टॉप लॉस के साथ चलिए 515 के पास। सेलिंग साइड यानी डाउन टेन टारगेट के लिए मेरा एक्सपेक्टेड प्राइस है 516 के पास। अगर इधर आप सेल करना चाहते हैं, अगर ये इधर ओपनिंग भी हुआ, अगर ऊपर किधर भी ओपनिंग होकर नीचे जाता हुआ दिखा तो आप ये प्राइस पे सेल ले सकते हैं। सेलिंग साइड का पहला टारगेट होगा 510, सेकंड टारगेट होगा 507, स्टॉप लॉस के साथ चलिए 524 के साथ। चलिए दोस्तों आ जाता हूँ नो लॉस स्ट्रैटेजी के ऊपर। देखिए मैं बहुत जल्दी निपटा चुका हूँ टारगेट्स, अब आ जाता हूँ नो लॉस स्ट्रैटेजी। दोस्तों स्ट्रैटेजी ऐसे होता है, कल पोजीशंस को देख के होता है। कल एक्सपेक्टेड प्राइस पे ओपनिंग हुआ तो बाइंग साइड पे बाइंग चलिए, सेलिंग साइड पे हो तो सेलिंग साइड पे चलिए। कल पोजीशन देख के ही पता होगा कि कौन से तरफ टारगेट्स ओपनिंग होने वाले हैं। देखिए बाइंग साइड भी होगा, सेलिंग साइड भी होगा। आप क्या करिए, पहले टारगेट पे आप जो कितना भी क्वांटिटी बाई कर रहे हैं, सेल कर रहे हैं, आपके हिसाब से हंड्रेड परसेंट हो गया, ठीक है। हंड्रेड परसेंट कैसे होता है, अगर आप टेन क्वान्टिटी बाई कर रहे हैं वो भी हंड्रेड परसेंट होगा आपका, हंड्रेड भी बाई कर रहे हैं वो भी हंड्रेड परसेंट होगा आपका। तो आप क्या करिए, पहले टारगेट पे 75% लगा लीजिए क्वांटिटी, सेकंड टारगेट पे 25% लगा लीजिए। अगर आपको पहला टारगेट अचीव हो चुका है तो आपको 75% का प्रॉफिट होगा ही होगा। सेकंड टारगेट भी अचीव हो गया तो पूरा 125% का प्रॉफिट होगा दोस्तों। अगर सेकंड टारगेट पे वो 25% क्वांटिटी अचीव नहीं हुआ तो रिटर्न आते आते उसको क्या करिए, वो 25% को भी पहले टारगेट पे लगा लीजिए, आपको पूरा का पूरा 100% प्रॉफिट होगा ही होगा। सेलिंग सेट पे भी सेम है दोस्तों, सेम टारगेट्स पे सेम क्वांटिटी परसेंटेज इस्तेमाल करिए, आपको इधर भी प्रॉफिट होगा, इधर भी प्रॉफिट होगा। अगर जो टारगेट पे आप 25% जो टारगेट पे आप लगाना चाहते हैं वो आप सेकंड टारगेट पे नहीं लगाना चाहते हैं, आप टेस्ट करना चाहते हैं, अगर वो 25% क्वांटिटी कितना ऊपर गया तो कितना प्रॉफिट होगा, कितना नीचे गया तो कितना नुकसान होगा। देखिए मैं आपको रैंडमली बता सकता हूँ, 50% से लेके 75% के अंदर प्रॉफिट होगा ही होगा दोस्तों at the end of stock market. देखिए आप ये स्ट्रैटेजी इस्तेमाल करिए, स्ट्रैटेजी इस्तेमाल करने से आप लोगों को अच्छे से अच्छे रिटर्न्स आएंगे, आपका कैपिटल भी खत्म नहीं होगा, आप स्टॉक मार्केट के अंदर सर्वाइव कर सकते हैं दोस्तों। देखिए ज़्यादातर लोग स्टॉक मार्केट में ऐसे नुकसान होता है, बाई करते हैं छोड़ देते हैं, सेल करते हैं छोड़ देते हैं, बस सोचते हैं शाम तक कहाँ तक गया तो उतना प्रॉफिट होगा, कहाँ तक गया तो उतना नुकसान होगा। देखिए दोस्तों ऐसा आप करेंगे तो आपका कैपिटल भी खत्म हो जाएगा, आप स्टॉक मार्केट में सर्वाइव भी नहीं कर सकेंगे। बस आप बाई कर रहे हैं, सेल कर रहे हैं, टारगेट लगा लीजिए, परसेंटेज लगा लीजिए, वो मैं आपको बता रहा हूँ नो लॉस स्ट्रेटेजी, उस पर चलना चाहते हैं उस पर भी चल सकते हैं। स्टॉप लॉस भी लगा लीजिए, आपको प्रॉफिट होगा तो कम होगा, नुकसान होगा तो भी कम होगा, पर आप स्टॉक मार्केट में सर्वाइव कर सकते हैं with good returns and good profit, आपके पास वेल्थ भी ग्रोथ होता रहेगा। आज के दिन मेरे तरफ से इतना ही है दोस्तों, धन्यवाद। Thank you for watching my video.